Ukraine में फंसे 219 छात्रों को पोलैंड के रास्ते भारत पहुंचाया गया। थोड़ी देर में भारत पहुंचने के बाद घर पहुंचेंगे छात्र। केंद्रीय राज्य मंत्री V.K Singh ने छात्रों को भेजा वतन वापस।
उत्तराखंड में 10 मार्च की मतगणना से पहले आज होगी ट्रेनिंग। पोलिंग पार्टियों को मतगणना के लिए किया जाएगा प्रशिक्षित। ट्रेनिंग में पार्टियों के कुछ एजेंट भी रहेंगे मौजूद।
उत्तराखंड में मौसम ने फिर बदली करवट। बद्रीनाथ धाम में शुरू हुई बर्फबारी, अब तक 4 फीट से ज्यादा जम चुकी है बर्फ।
रुद्रप्रयाग में मिट्टी खनन के दौरान बड़ा हादसा। मिट्टी धंसने से 3 महिलाओं की मौके पर ही दर्दनाक मौत। कई घंटे के रेस्क्यू के बाद निकाले गए शव।
और यूपी में सातवें चरण के मतदान से पहले काशी में महामंथन। ABP Ganga के मंच पर आज जुटेंगे दिग्गज। सुबह 9 बजे से लगातार देखिए महाअधिवेशन काशी।